सुभा सुभा का नास्ता, ओम्रेट सेंविच बाती अलग है हलो दोस्तो, मैं हूँ सुधीप और आपका स्वागत है सुधीप किचन में तो फिर तेरे किस बात की, चलो सुरू करते हैं मैंने लिये हैं तीन अंडे, आप चाहें तो दो अंडे ले सकते हैं क्योंकि मुझे अंडे खाने बहुत पसंद है, चलो फिर इनने तोड़ते हैं सब अंडेों को एक के करके तोड़ ले एक बाउल में अब बारी है मसालों की, चलो वन टीस्पून ओरिगोनोग, हाफ टीस्पून चिली फ्लैक्स वन फोट टीस्पून काली मिट्ज और वन फोट टीस्पून शॉल्ट, यानिके नवग, नवग अपके टेस्ट करने उसा डाले, अच्छे से मिक्स कर ले, यह मिक्स हो गया है हमारा, अंटे को गोल हो गया है तयार, चलो अब चलते हैं अपने वेजिटेबल्स पे, यह हमारी वेजिटेबल्स है, वन टीस्प अकॉर्डिंग शॉल्ट ले ले, कैपसिकन, टमैटो, और थोड़ा काली मिर्च और ओनियन, मैंने लिया है वाइट ब्रेट, आप चाहिए तो ब्राउन ब्रेट ले सकते हैं, और इस पे लगा तो चिल्ली गाली सॉस, स्पाइसी के लिए, अगर आपको स्पाइसी पसंद कोई बाते हैं, आप इसमें रेड टमैटो सॉस भी लगा सकते हैं, अब बारी है बेजी टेबल्स की, जो मैंने पहले ही चौप करके रख लिया था, प्याज को अच्छे से फेला दे, डाले फिर कैपसिकन, कैपसिकन को भी अच्छे से फेला दे, फिर डाले टमाटर, थोड़ा ही काली मिर्ज डाले, ज़्यादा मट डाला दोस्तों, यह स्पाइसी हो जाएगा, इसके बाद डाले अपना सॉल्ट, टेश के अनुसार, सेंविच की स्टफिंग कम्पलीट हो गई है, अब सेंविच को बंद कर देते हैं, अमलेट ब्रेट, अमलेट ब्रेट बनाने के लिए, हमें कोई पहले से अमलेट नहीं बनाना है, हमें डिप करना है अपनी ब्रेट को अमलेट बाले खोल में, अच्छे से दोनों तर्क डिप कर ले, डिप करने के बाद, अपनी ब्रेट को अपने ग्रिलर में रखते हैं और हाँ मैंने पहले से ही ग्रिलर को गरम कर दिया था दोस्तों सापधानी से रखें एच्छिली ग्रिलर गरम होता है और हाँ अगर आपके पास ग्रिलर मसीन नहीं है तो डॉन वारी टैंसर मत देजिए आप तबेबी इसको बना सकते हैं बहुत इजी बन जाता है नॉन इस्टिक तबाह होने चाहिए लेकर हमारा सेंविच हो गया है रेडी चलो फिर थोड़ी ट्रेसिंग करते हैं सेंविच को साइड से कट कर लें अगर आपके पास कटर नहीं है कोई बात नी दोस्तों आप अपने घर के चाकू से भी कट कर सकते हैं हमारा ओमलेट सेंविच तब पूपल क्रिप्सी और स्पंची बन गया है देपोस चारों तरफ से हमारा अच्छे से ओमलेट पक गया है अब इसको अपने चिली गली सॉस के साथ खाएं यह टोमाटो सॉस के साथ खाएं मॉर्णिंग का नास्ता सुपर्व ओके दोस्तों मिलते हम नेक्स्ट वीडियो में थैंक्यू सो मच एंड बाई